स्वतंद्रता के अमृत महसों पर तीन देशकों से अधिकी समृत्व विरासित के साथ नागपुर के सबसे भरोसिमन शैशनिक संसानों में से एक स्कूल आप स्कॉलर्स याने SOS अपनी नई प्रांट पहचान और सिती का कुश्यों के साथ जश्ट मना रहे हैं ऐसी जानकारी स्कूल आप स्कॉलर्स आज की दशक में एक अग्रणी शैशनिक संसान है जो चात्रों की बहुत एक भावनात्मक और सामजिक विकास को बढ़ावा देनी पाला बातावरन देनी के लिए समर्पित है तीन दशकों से अधिक के समृत यतिहास के साथ स्कूल नवचार और अन रखते वे हम चात्रों को गुनवत्ता पुर्ण शिक्षा प्रदान करने के लिए निरंतर प्रयास करें है श्रद्धियत दत्ता जी में के हमारी समृत परंपरा को विक्सित करते वे और इसे आधुनिकी करन के साथ जोड़ते वे स्कूल आप स्कॉलर्स चात्रों के बहतर भविश्य के लिए बदल रहा है ऐसे पेशिवरों को विक्सित करने के लिए जो ना केवल देश को गौरवानवित करेंगे बलकि एक उच्वल भविश्य का नेतुत्व भी करेंगे इस्ट्रेक्षनिक ट्रस्ट ने मेडिकल साइंस फार्मसी इंजिनरिंग प्रभंदन शा आपक पुस्तकाले खेल के मैदान चात्र अनुकुल कैंटिन और चात्रों और कर्मचारी के आवागमन के लिए व्यवस्तित परिवाहन है आज स्कूल ऑफ स्कॉलर्स जो एक हमारी स्कूल जो है एक 35 साल पुराना हमारा इंस्टिशन है आज एक नए चेहरे के साथ आ रहा है और जिसमें हमने हमारा लोगो आज चेंज किया है यह जो लोगो हमने चेंज किया है उसमें कुछ सिंबल जो हमने लिया है उसका महत्व यह है कि उसमें हमने एक पैंसिल ली है जिससे हम लोग शिक्षन शुरू करते हैं उसी के साथ में उसके उपर तीन डॉट दिया गया है वो तीन डॉट हमारा रिप्लिकेशन हमारा यह ह कि उसमें determination, dedication, यह जो हमारे and holistic development जो हमारे है, इसके साथ में यह dots उसको resemble करते हैं, उसी के साथ में हमारा जो vision है, जिस vision में हम लोग बोलते हैं कि multi-dimensional personalities हमें तयार करनी है and global citizenship हमें तयार करनी है, यह दोनों को साथ करते हुए हमने आज का यह logo, vision and mission हमने हमारे school of scholars के लिए आज 23 August को accept किया है school of scholars में जो लोगों का अनावरन हुआ है, वो इसलिए हुआ है कि जो अभी future academics में NEP भी अभी government ने introduce किया है तो उसको मद्दे नजर रखते हुए, futuristic भी हम लोगों ने क्या करना चाहिए education में अभी का जो education system है, पुरे world में अगर बात करते हैं तब बहुत fast वो change हो रहा है, pace में change हो रहा है और ये change से ही हम लोग आगे चलके, जो हमारा education system है, इसमें और क्या changes करने चाहिए, जो बच्चों को नए-ने subjects introduce हो रहे हैं जैसे AI है, critical thinking है, robotics है, और maths में जैसे और बच्चों को difficulty जाती है subjects में, तो बच्चों से भी बात करके चीज़े पता चलिए, कि उनको कहाँ पर क्या problems होते हैं, तो pedagogy में क्या changes लाने चाहिए, teachers के लिए हम लोग काफी training sessions कर रहे हैं, तो teachers में भी कैसे बदलाव लाना चाहिए, आज के education system को mind में रखते हुए school of scholars, चोथी और दो की क्रांती के यूप में युवाव को केवल उपभोगताओं के अलवा प्राद्योगी की नव प्रवर्तकों के बढ़ने का प्रयास करता है, school की नई ब्रांच सकारात्मक भविश्य इस करांती कारी परिवर्तन को रिखांतित करता है, जो छात्र को आगे की गतिशिल दुनिया में आगे बढ़ने और समाज में नेतरूद्व करने के लिए आउशक के उपकर्नों से लेस करने के लिए डिजाइन क्या-क्या है, school का भविश्य वादी दुरुष्टी कोन छात्रों को हमिशा आगे बढ़ने और बदलते समय की अनुसार स्वयम को ढालने के लिए रचित क्या-क्या है, यह उनकी नए लोगों में परिलक्षित होता है, क्यामरा परसन अजित कुवर के साथ शितिजा देशमुक की रिपोर्ट